Hello everyone, welcome back again on RDV classes practical sessions. दोस्तों, आज के इस सेशन में मैं आप लोगों के साथ बात कर रहा हूं इनकम टैक्स से रिलेटेड एक प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पर, जिसमें कि मैं आप लोगों के साथ डिस्कशन करूंगा एक ऐसे टॉपिक पर जो हमारे आईटीआर 3 से रिलेटेड नहीं है, रादर ये रिलेटेड है हमारे सैलरी के आईटीआर से। दोस्तों, आज के इस टॉपिक में, आज के इस डिस्कशन में मैं आप लोगों के साथ जो बात करूंगा वो arrears of salary और उसके ऊपर कटे हुए टीडीएस के रिफंड्स को लेकर करूंगा। आज का ये जो वीडियो है वो यूट्यूब पर भी अपलोड किया जाएगा, तो इस वीडियो को मैं इस तरह से रिकॉर्ड करूंगा कि ये दोनों ही प्लेटफॉर्म पर आपके काम आ सके। इसका मतलब यूट्यूब पर अगर ये वीडियो अपलोड हो तो यूट्यूब वाले जो व्यूवर्स हैं वो भी इसका बेनिफिट ले सकें, और एज वेल एज आपके कोर्स में भी ये वीडियो अपलोड किया जाएगा, तो जिन लोगों ने कोर्स में एनरोलमेंट किया हुआ है वो भी इस वीडियो को देख सकें और समझ सकें कि arrears of salary के केस में टीडीएस का रिफंड किस प्रकार से क्लेम किया जाता है, Form 10E कैसे भरा जाता है। दोस्तों, Form 10E और arrears of salary के कॉन्सेप्ट को हम डिस्कस करें प्रैक्टिकली, इससे पहले मैं आपको एक प्रोविजन दिखाना चाहूंगा जो कि इनकम अंडर हेड सैलरी में कवर होता है। इसके पीछे का एक बैकग्राउंड समझेंगे, फिर एक इलस्ट्रेशन की हेल्प से हम यहाँ पर अमाउंट कैलकुलेट करके देखेंगे और फिर उसी इलस्ट्रेशन को हम अपने आईटीआर में Form 10E में प्रैक्टिकली फिल करके देखेंगे on the income tax portal. तो आइए सेशन करते हैं स्टार्ट, समझते हैं about the relief under section 89। दोस्तों, सेक्शन 89 के रिलीफ को समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा arrears of salary क्या होती हैं। तो बेसिकली जब भी गवर्नमेंट सेक्टर में जनरली ये नोटिस किया गया है कि उनको पुराने ईयर्स की सैलरी का इंक्रीमेंट अपने इस Assessment Year में या इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में रिसीव हो जाता है। जैसे मान के चलिए एग्जांपल के लिए मैं बोलूं, कोई एम्प्लॉय है जो किसी गवर्नमेंट सेक्टर में एम्प्लॉय एज एन काम कर रहा है और वहां पर गवर्नमेंट ने उसकी सैलरी को इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में पे किया, ये कहते हुए कि it is belonging to the previous financial year या पिछले कई फाइनेंशियल ईयर से रिलेटेड है, तो ऐसे में उस सैलरी को कहा जाता है arrears of salary. तो सिंपल भाषा में अगर मैं बोलूं, arrear of salary का मतलब होता है जब भी पुराने साल से रिलेटेड कोई सैलरी आपको इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में पे की जाती है। तो जनरली दोस्तों ऐसा गवर्नमेंट सेक्टर में पाया गया है कि आपको arrears of salary रिसीव होती है। प्राइवेट सेक्टर में जनरली ऐसा नहीं होता है, बट गवर्नमेंट सेक्टर में कॉमनली ऐसा देखा गया है। सो बात करते हैं what is the arrear of salary. Where an employer increase the salary of an employee with retrospective effect, arrear of salary represent that portion of the increased salary which pertain to the earlier year but has been received during the current year. दोस्तों, इनकम टैक्स के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी लायबल हो जाती है to pay the tax at the time of due और रिसीव which ever is earlier.
इसका मतलब कोई सैलरी जब वो ड्यू हो जाती है या वो जब रिसीव हो जाती है तो उस पर आपको इनकम टैक्स देना पड़ता है। लेकिन arrear of salary के केस में ना तो वो सैलरी उस समय पर ड्यू हो पाती है, ना ही वो रिसीव हो पाती है, इसलिए वो सैलरी बेचारी टैक्स नहीं हो पाती है उस समय पर जिस समय से रिलेटेबल है। मैं एक एग्जांपल की मदद से आपको ये बात समझाने की कोशिश करता हूं। मान लीजिए हम प्रीवियस ईयर 23-24 में कोई arrear of salary receive करते हैं, लेट से अमाउंट ले लेते हैं 6 लाख रुपए का, और मैं कहता हूं कि ये 6 लाख रुपए रिलेटेबल हैं फाइनेंशियल ईयर 20-21 से। अब क्योंकि फाइनेंशियल ईयर 20-21 में ये क्लियर नहीं था कि ये एरियर मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा, उस समय पर ये अंडर डिस्प्यूट आप कह सकते हैं या अंडर कंसीडरेशन आप कह सकते हैं, but it was not clear that I will get this 6 lakh और नॉट। तो क्योंकि ये उस समय पर ना तो ड्यू हुई थी और ना ही ये उस समय पर रिसीव हुई थी, तो इस 6 लाख रुपए पर उस समय पर कोई इनकम टैक्स मैंने नहीं दिया होगा और ना ही मेरा कोई इनकम टैक्स देना बनता था। तो उस समय पर तो मैंने कोई क्योंकि टैक्स नहीं दिया तो बात वहीं खत्म हो जाती है। लेकिन अब हुआ यूं है कि ये 6 लाख रुपए मुझे रिसीव हो गए हैं ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 23-24 में, तो ऐसे में इस 6 लाख रुपए पर मेरा इनकम टैक्स लग जाएगा। Definitely in the previous year 23-24, I mean to say assessment year 24-25 में मेरी इनकम टैक्स लाइबिलिटी जो बनी है वो इंक्रीज हो गई होगी इस 6 लाख रुपए की वजह से, और इसी 6 लाख रुपए को हम कहते हैं arrears of salary. लेकिन दोस्तों यहां पर एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये कि अगर ये 6 लाख रुपए मुझे उसी समय पर मिल जाते तो अदरवाइज मेरी जो टैक्स लाइबिलिटी होती वो डेफिनेटली कुछ अलग होती, वेयर एज अगर ये 6 लाख रुपए मुझे आज मिल रहे हैं तो मेरी टैक्स लाइबिलिटी कुछ अलग बन रही है। अब डेफिनेटली यहां पर जब मैं कहता हूं कि उस समय पर अगर ये 6 लाख रुपए मुझे मिल जाते तो मेरी लाइबिलिटी कुछ अलग होती, तो इसका मतलब ये है कि अगर ये 6 लाख रुपए मुझे फाइनेंशियल ईयर 20-21 में ही मिल जाते तो हो सकता है उस समय पर मेरी इनकम टैक्स लाइबिलिटी कम निकल कर आती एज कंपेयर टू जो लाइबिलिटी मेरी आज निकल कर आ रही है। तो गवर्नमेंट ने इस बात को ध्यान में रखते हुए आपको एक रिलीफ प्रोवाइड किया है सेक्शन 89 में, जो बेसिकली ये कहता है कि अगर आपको कोई arrear of salary receive होता है, डेफिनेटली वो एरियर पिछले किसी साल या सालों से रिलेटेड है, तो ऐसे में आपको रिलीफ दिया जाएगा उस अमाउंट का जो एडिशनली आपके ऊपर लग रहा है, बिकॉज ये अमाउंट आपको करंट प्रीवियस ईयर में या Assessment Year में रिसीव हुआ है। तो इसका कहने का मतलब ये हुआ कि अगर ये 6 लाख रुपए मेरे मान लीजिए 20-21 में मुझे मिलते तो मेरी टैक्स लाइबिलिटी इस पे 70,000 रुपए आती। This is just an example.
और अगर यही छह लाख रुपए मुझे आज मिले हैं तो मेरी टैक्स लाइबिलिटी पिचासी हजार रुपए निकली। तो लॉ ये कहता है कि ऐसे में हम आपको पंद्रह हजार रुपए का Relief देंगे, क्योंकि उस समय पर अगर ये आपको अमाउंट मिलता तो आपको सत्तर हजार रुपए की लाइबिलिटी पे करनी पड़ती, वेयर एज आज आप हमें पिचासी हजार रुपए की लाइबिलिटी पे करने वाले हैं। In that case you will get a relief of fifteen thousand rupees. इसी Relief को हम कहते हैं सेक्शन 89 का Relief. लेकिन दोस्तों ये Relief अगर आप क्लेम करना चाहते हैं तो आपको एक प्रॉपर वर्किंग बनानी पड़ेगी, कैलकुलेट करना पड़ेगा कि आप कितना Relief क्लेम करने के लिए एलिजिबल हैं। साथ ही साथ आपको एक फॉर्म फाइल करना पड़ेगा on the income tax portal, form 10E। और दोस्तों ये जो Form 10E है ये आपको अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने से पहले फाइल करना पड़ेगा। काफी लोग यहाँ पर गलती कर देते हैं, पहले अपनी आईटीआर फाइल कर देते हैं, उसके बाद Form 10E फाइल करते हैं। सो इन दोज केसेस पाया गया है कि बाद में उनका वो Relief जो है वो डिसअलाउ हो जाता है या उसका बेनिफिट उनको नहीं दिया जाता है, जिसकी वजह से उनकी इनकम टैक्स लाइबिलिटी अराइज हो जाती है या जो उन्होंने रिफंड क्लेम किया होता है वो उन्हें नहीं दिया जाता। तो ऐसे में आपको ध्यान ये रखना है, पहले आप अपना 10E फाइल करें, उसके बाद आप अपनी आईटीआर फाइल करें और 10E को भी आप बिल्कुल सही तरीके से फाइल करें, क्योंकि काफी लोगों में ये कंफ्यूजन भी रहता है 10E कैसे भरना है, और वो अक्सर इग्नोरेंस में गलत 10E फाइल कर देते हैं, जिसकी वजह से उनके इस Relief का बेनिफिट उन्हें नहीं मिल पाता है। तो आज के इस वीडियो में हम 10E को भी कैसे भरना है समझेंगे, आईटीआर में उसका लिंक कैसे लाना है ये भी हम समझेंगे। बट उससे पहले बात कर लेते हैं। Such arrear of salary is taxable in a year in which it is received. However, the employee shall be entitled to claim the benefit under relief under section 89 in respect of such arrears of salary. So section 89 क्या कहता है देख लीजिए। देखिएगा दोस्तों, सेक्शन 89 कहता है this is a relief under section 89 is available in case of a arrear of salary. It may so happen that if such arrear of salary is taxed in the year to which such arrear of the salary pertain, the resultant tax might be lower than the tax actually paid by the employee on such arrear of salary. So section 89 intend to provide the relief in such cases. तो बड़ी सिंपल सी बात है दोस्तों, अगर ये एरियर आपको उसी साल मिल जाते जिस साल से रिलेटेबल हैं, तो हो सकता है उस समय पर आपकी टैक्स लाइबिलिटी कम होती, जबकि अगर आज ये एरियर आपको मिल रहे हैं और आज के करंट स्लैब रेट के अकॉर्डिंग आपकी इनकम के अकॉर्डिंग आपकी टैक्स लाइबिलिटी निकाली जा रही है, so that might be higher than that year. तो उस केस में आपको जो डिफरेंस अमाउंट है उसका Relief दिया जा रहा है सेक्शन 89 के अकॉर्डिंग।
दोस्तों वैसे तो मैं इसको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ, इलस्ट्रेशन के साथ आपको एक्सप्लेन करूंगा पूरा कॉन्सेप्ट को, लेकिन फिर भी मैंने जस्ट एक स्टेप मेंशन कर रखे हैं ताकि अगर आपको कभी मैनुअल वर्किंग करनी पड़े कि कितना Relief आप क्लेम करने के लिए एलिजिबल हैं, तो आप इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए इसको क्लेम कर सकते हैं या कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको स्टेप वन में करना है calculate the tax liability for the previous year in which arrear of salary have been received including the amount of such arrears. इसका मतलब आपको सिंपली करना क्या है, जो एरियर आपको मिले हैं वो एरियर मिलाते हुए आपकी जो टोटल इनकम पर टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट होती है वो आप स्टेप वन में कैलकुलेट करके रख लीजिए। इसका मतलब आपकी इस साल की इनकम प्लस जो एरियर्स आपको रिसीव हुए हैं उसको जोड़ते हुए जो टोटल इनकम निकली है उस पर टैक्स निकाल लीजिए। स्टेप टू में आप क्या करेंगे, टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट करेंगे for the previous year in which arrear of salary have been received excluding the amount of such arrears. इसका मतलब आप एरियर्स को इग्नोर करते हुए जो आपकी नॉर्मल इनकम रहती है उस पर आप अपना टैक्स कंप्यूट करिए। मतलब आप ये मान के चलिए कि एरियर्स आपको रिसीव नहीं हुए हैं तो आपकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी निकल कर आती है। देन स्टेप थ्री में आप क्या करेंगे, स्टेप थ्री में आप स्टेप वन और स्टेप टू के बीच का डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे। तो मान लीजिए स्टेप वन में आपकी टैक्स लाइबिलिटी पिचासी हजार रुपए निकली, वेयर एज स्टेप टू में आपकी लाइबिलिटी सत्तर हजार रुपए निकली। सो स्टेप थ्री में आप दोनों का डिफरेंस निकालेंगे, that will come out to be fifteen thousand rupees. अब स्टेप नंबर फोर में आप क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे अपनी tax liability for the previous year to which arrear of salary pertain including the amount of such arrear. इसका मतलब आप ये देखेंगे कि अगर ये एरियर जिस साल से रिलेटेबल हैं अगर उसी साल मुझे मिल जाते, अगर मिल जाते तो मेरी टैक्स लाइबिलिटी क्या होती। एक्चुअली में मेरी टैक्स लाइबिलिटी कम रही होगी या हो सकता है नहीं भी रही होगी, लेकिन मैं स्टेप फोर में ये कैलकुलेट करने का प्रयास कर रहा हूं कि अगर ये एरियर मुझे उसी साल मिल जाते तो मेरी सैलरी या मेरी टैक्स लाइबिलिटी क्या निकल कर आती। और स्टेप नंबर फाइव में अब आप कैलकुलेट करिए कि अगर ये सेल एरियर आपको उस साल नहीं मिले थे तो आपकी टैक्स लाइबिलिटी क्या थी। मान के चलते हैं कि सर अगर ये एरियर मुझे उसी साल मिल जाते एग्जाम्पल के लिए तो मेरी टैक्स लाइबिलिटी रफली बासठ हजार रुपए की निकलती। वेयर एज जब ये एरियर मुझे उस साल नहीं मिले थे तो मैंने सरकार को टैक्स दिया था लेट से फिफ्टी नाइन थाउजेंड रुपीज का। तो इसका मतलब अगर ये एरियर मुझे उसी साल मिल जाते तो मैं सरकार को तीन हजार रुपए का टैक्स और पे करता। अब आप डिफरेंस निकालिए तीन हजार रुपए स्टेप नंबर सिक्स के अंदर। ये केवल एक नंबर्स का एग्जाम्पल है, अभी मैं आपको एक रियल नंबर्स के साथ इस पूरे इलस्ट्रेशन को एक्सप्लेन करूंगा।
अब दोस्तों यहां पर आप मुझे बताइए बिना नीचे वाले स्टेप को देखे कि आपका Relief कितना होना चाहिए लॉजिकली। अब आप देखिए, आज अगर एरियर आपको मिल रहे हैं और आप एरियर की वजह से ज्यादा टैक्स दे रहे हैं तो आप कितना ज्यादा टैक्स दे रहे हैं सरकार को? डेफिनेटली पंद्रह हजार रुपए आप ज्यादा दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज ये भी तो देखो, अगर उसी समय पर जिस समय से ये रिलेटेबल है एरियर्स आपके, अगर उसी समय पर आपको सरकार को लाइबिलिटी पे करनी पड़ती तो आप कितने रुपए पे करते? डेफिनेटली बासठ हजार, जबकि आपने दिए कितने थे? फिफ्टी नाइन थाउजेंड। तो इसका मतलब आपने सरकार को कितने रुपए कम दिए थे? तीन हजार रुपए। तो अब सरकार ये कहती है आपसे कि हम जो आपको Relief देंगे वो आइडली बारह हजार रुपए का देंगे। और ये बारह हजार पता है कैसे निकले हैं? सर आज आप एक्स्ट्रा पंद्रह हजार रुपए दे रहे हो, लेकिन कभी आपने तीन हजार कम भी तो दिए थे। इस बात को भी तो आप समझो कि बासठ हजार रुपए आपको देने थे जो कि आपने नहीं दिए, आपने दिए कितने? फिफ्टी नाइन थाउजेंड। तो इसका मतलब अगर ये एरियर, अगर ये एरियर उसी समय मिल जाते तो आप तीन हजार रुपए की लाइबिलिटी और पे करते जो कि आपने नहीं पे करी। अब क्योंकि वो लाइबिलिटी आपने नहीं पे करी तो आज वो लाइबिलिटी पे करो। इसका मतलब पंद्रह हजार माइनस तीन हजार इज इक्वल टू बारह हजार रुपए का सर आपको Relief दिया जाएगा सेक्शन 89 के अकॉर्डिंग। अब दोस्तों ये वर्किंग तो देखो आपको मैनुअली करनी ही पड़ेगी, देयर इज नो शॉर्टकट कि आप इसको फिट कर पाए किसी फॉर्मूला में और आप इसे कैलकुलेट कर पाए। बिकॉज जब आप अपनी आईटीआर फाइल करेंगे और आईटीआर से पहले Form 10E फाइल करेंगे तो वहां पर आपको ये सब अमाउंट भरने पड़ेंगे मैनुअली कैलकुलेट करते हुए कि आपकी उस समय पर लाइबिलिटी क्या रही थी, अगर आप उसको इंक्लूड करते तो क्या होती, इंक्लूड नहीं किया तो क्या होती, आज आपकी क्या लाइबिलिटी है इंक्लूड करने के बाद और बिना इंक्लूड करे, then accordingly your relief shall be calculated accordingly. तो this is the just a process of calculation of the arrears of uh, relief against the arrears of salary. अब दोस्तों इसी चीज को हम एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं ताकि हम इसी चीज को फिर अपने आईटीआर में Form 10E में फिट कर पाएं और देख पाएं कैसे हमें Form 10E फाइल करना होता है। तो अगले पेज पर देखिए मैंने एक एग्जांपल लिया हुआ है। मान लीजिए हरी है जिसकी उम्र है छत्तीस साल, अट्ठाईस तीन दो हजार चौबीस को वो छत्तीस साल का है। इसका मतलब मेरा जो प्रीवियस ईयर है तेईस चौबीस, उसमें वो थर्टी सिक्स ईयर का है। उसको salary रिसीव हुई है तेईस चौबीस में दस लाख बीस हजार रुपए की, साथ के साथ उसको एरियर्स मिले हैं तीन लाख पैंतालीस हजार रुपए के। दोस्तों इस इलस्ट्रेशन को यहां पर देने का बस पर्पस एक है कि आपके जो अपने क्लाइंट्स हैं या आपका खुद का अगर केस है तो आप इस इलस्ट्रेशन में नंबर्स को चेंज करके उसे फिट कर सकें एंड अकॉर्डिंगली कैलकुलेशन बना सकें ताकि आप भी यहां पर Relief क्लेम कर पाएं।
Further his following details are relating to the earlier year, जिससे रिलेटेड है ये एरियर वो आपको इस प्रकार से दी गई हैं। ये जो मैंने बोला तीन लाख पैंतालीस हजार रुपए आपको एरियर मिला है, एक्चुअली में किसी एक साल का एरियर नहीं है, ये अलग-अलग साल से रिलेटेड है। अगर आप इनको टोटल करेंगे तो ये आप पाएंगे तीन लाख पैंतालीस हजार रुपए ही निकल कर आता है। अब आपको सिंपली यहां पर Relief कैलकुलेट करना है और बताना है कितना टैक्स इसे देना होगा। तो Relief कैलकुलेट करने का स्टेप नंबर वन क्या था, आप अपनी टोटल इनकम पर टैक्स कंप्यूट करिए, ये मानते हुए कि ये एरियर आपके इस साल के हैं और आपका क्या टैक्स बनता। तो स्टेप वन के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो मेरी इनकम है दोस्तों दस लाख बीस हजार प्लस तीन लाख पैंतालीस हजार। तो स्टेप वन में दस लाख बीस हजार प्लस करूंगा मैं तीन लाख पैंतालीस हजार, जो कि टोटल मेरा निकल कर आएगा दस लाख बीस हजार प्लस तीन लाख पैंतालीस हजार, टोटल निकल कर आएगा तेरह लाख पैंसठ हजार का। अब दोस्तों तेरह लाख पैंसठ हजार पे अगर मैं अपनी इनकम टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट करूं तो वो निकल कर आती है, आ, मैं एज्यूम कर लेता हूं कि मैं ओल्ड रिजीम ऑप्ट कर रहा हूं। अगर आप नया रिजीम लेंगे तो ऑब्वियसली आपके स्लैब रेट कुछ अलग तरीके से कैलकुलेट होंगे। तो तेरह लाख पैंसठ हजार में से दस लाख रुपए आप माइनस कर दीजिए, बचे पर थर्टी परसेंट प्लस एक लाख बारह हजार पांच सौ। तो सर मेरा जो टैक्स निकल कर आएगा वो आएगा दो लाख बाईस हजार रुपए का। दो लाख बाईस हजार प्लस चार परसेंट का एजुकेशन सेस, तो मेरा टोटल टैक्स जो निकल कर आएगा वो आएगा दो लाख तीस हजार आठ सौ अस्सी रुपए का, इंक्लूडिंग एजुकेशन सेस। ये मैं अमाउंट आपको यहां पर दे रहा हूं। अब स्टेप नंबर टू में क्या था, आप ये मान के चलिए कि आपको ये एरियर्स रिसीव नहीं हुए हैं तो आपकी लाइबिलिटी क्या बनेगी। तो उस केस में मेरी इनकम कितनी होगी, केवल और केवल दस लाख बीस हजार, और वहां पर मेरा टैक्स कितना होगा, तो दस लाख बीस हजार में से माइनस कर दीजिए दस लाख, बचे हुए का थर्टी परसेंट प्लस एक लाख बारह हजार पांच सौ प्लस चार परसेंट का एजुकेशन सेस, जो कि आएगा मेरा एक लाख तेईस हजार दो सौ चालीस रुपए। अब स्टेप नंबर थ्री क्या कहता है, दोनों के डिफरेंस को निकाल लीजिए। तो डेफिनेटली दो लाख तीस हजार आठ सौ अस्सी माइनस एक लाख दो सौ चालीस, अगर मैं इन दोनों के डिफरेंस को निकालूं तो सर मैं आज की डेट में एक्स्ट्रा जो टैक्स पे कर रहा हूं वो एक लाख सात हजार छह सौ चालीस रुपए पे कर रहा हूं। और ये एक्स्ट्रा टैक्स मैं क्यों पे कर रहा हूं, just because of the arrears which I received during the particular financial year. तो यहां पर मेरे को एडिशनल टैक्स देना पड़ रहा है। अभी खैर आंसर हमारा खत्म नहीं हुआ है, this is my additional tax.
अब दोस्तों मुझे कैलकुलेट करना है कि अगर ये एरियर मुझे उन्हीं साल में रिसीव हो जाते जिन सालों से ये रिलेटेबल हैं तो मेरी लाइबिलिटी क्या होती, और फिर मुझे कैलकुलेट करना है अगर ये एरियर मुझे उस साल में नहीं मिले थे तो मैंने क्या लाइबिलिटी सरकार को पे करी थी, उसके हिसाब से फिर मेरा Relief कैलकुलेट होगा। नाउ अब स्टेप नंबर फोर पर हम आते हैं। स्टेप नंबर फोर में एक्चुअली में तीन अलग-अलग साल हैं, तो तीनों सालों को मैं यहां पर कंप्यूट करके आपको दिखा रहा हूं। सर जिस साल दो लाख दस हजार रुपए की मेरी इनकम थी उस साल से रिलेटेबल है एक लाख तीन हजार, तो इसका मतलब अगर ये एरियर मुझे इसी साल में मिल जाते तो मेरी जो इनकम होती वो दो लाख दस हजार प्लस एक लाख तीन हजार होती। दो लाख दस हजार प्लस एक लाख तीन हजार का मतलब मेरी इनकम होती सर कौन सा प्रीवियस ईयर है बीस इक्कीस, तो यहां पर मैं Assessment Year में लिखूंगा इसको ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो Assessment Year इक्कीस बाईस, Assessment Year बाईस तेईस, Assessment Year तेईस चौबीस, तो ये बाईस तेईस आ गया और ये आ गया तेईस चौबीस। तो सर अगर Assessment Year इक्कीस बाईस में आपकी इनकम तीन लाख तेरह हजार होती तो आपका टैक्स कितना होता। सिमिलरली अगर Assessment Year बाईस तेईस में चार पिचहत्तर की तो आपकी ओरिजिनल इनकम थी प्लस एक सत्रह के एरियर भी आपको मिलते तो आपकी इनकम कितनी होती, चार पिचहत्तर प्लस एक सत्रह, आपकी इनकम होती सर पांच लाख बानवे हजार। सिमिलरली अगर अगले वाले फाइनेंशियल ईयर में सात लाख पचास प्लस एक पच्चीस की आपकी इनकम होती तो आपका जो टोटल इनकम बनता वो आठ लाख पिचहत्तर हजार रुपए का बनता। अब आप कैलकुलेट करिए इनके ऊपर आपका टैक्स कितना बनता। तो यहां पर मैं टैक्स कैलकुलेट कर रहा हूं, सीधे डायरेक्ट टैक्स कैलकुलेट करूंगा मैं इंक्लूडिंग द एजुकेशन सेस। तो सर तीन लाख तेरह हजार पे टैक्स कैसे निकलता? पहले ढाई लाख रुपए पर कोई टैक्स नहीं लगता, नहीं लगता। बचे तिरसठ हजार, उसका पांच परसेंट लगता इकतीस सौ पचास। लेकिन सेक्शन एटी सेवन ए की रिबेट आपको मिल जाती जिसकी वजह से आपका टैक्स हो जाता जीरो। इसका मतलब अगर ये एरियर आपको उस साल मिल जाते तो आपका टैक्स बनता जीरो। क्लियर है? चलिए दूसरे साल पर आते हैं, पांच लाख बानवे हजार। तो पांच लाख बानवे हजार रुपए की जो आपकी इनकम है उस पर टैक्स कैसे बनता? पहले ढाई लाख तक कोई टैक्स नहीं, अगले ढाई लाख का पांच परसेंट और अगले बानवे हजार का ट्वेंटी परसेंट। तो ninety two thousand into twenty percent plus ढाई लाख का पांच परसेंट जो, जो कि मेरा निकलता साढ़े बारह हजार, तो साढ़े बारह हजार में बानवे हजार का बीस परसेंट जो मैंने निकाला वो जोड़ दो, ninety two thousand into twenty percent plus साढ़े बारह हजार, तो तीस हजार नौ सौ रुपए का मेरा टैक्स निकलता, प्लस चार परसेंट का एजुकेशन सेस भी इसमें जोड़ दो, बत्तीस हजार एक सौ छियानवे रुपए का सर मेरा टैक्स बनता उस समय पर अगर ये एरियर मुझे मिल जाते, अगर मिल जाते तो।
सिमिलरली आठ लाख पिचहत्तर हजार पे कितना टैक्स आएगा? तो पहले ढाई लाख का कोई टैक्स नहीं, अगले ढाई का पांच परसेंट इज इक्वल टू बारह हजार पांच सौ, फिर अगले तीन पिचहत्तर का बीस परसेंट, तो तीन लाख पिचहत्तर हजार इंटू ट्वेंटी परसेंट प्लस बारह हजार पांच सौ प्लस चार परसेंट का एजुकेशन सेस। तो सर ये टैक्स आपका बनता इक्यानवे हजार रुपए का। अब आप इन नंबर्स को याद रखिएगा, क्योंकि अब मैं आपको स्टेप नंबर फाइव कराने जा रहा हूं, जिसमें मैं ये कहूंगा कि अगर ये एरियर आपको नहीं मिले थे तो आपने सरकार को क्या टैक्स पे किया था, अगर एरियर नहीं मिले थे तो। तो स्टेप नंबर फाइव यहां पर देखिएगा। स्टेप नंबर फाइव में भी मैं तीन पर्टिकुलर कॉलम क्रिएट कर रहा हूं फॉर ऑल द थ्री इयर्स, जिसमें Assessment Year इक्कीस बाईस है, बाईस तेईस है और बाईस तेईस के बाद तेईस चौबीस है। नाउ मेरी इनकम कितनी होती उस समय पर अगर एरियर्स ना रहे होते तो दो दस, चार पिचहत्तर और सात पचास, दो लाख दस हजार, देन उसके बाद चार लाख पिचहत्तर हजार और इधर से आता सात लाख पचास हजार। अब दोस्तों इस पर आप कैलकुलेट करो कि आपने एक्चुअली में सरकार को क्या टैक्स दिया होगा उस समय पर, क्योंकि उस समय पर तो आपको कोई एरियर रिसीव नहीं हुआ था। तो ऑब्वियसली दो लाख दस हजार पे मैंने सरकार को जीरो रुपए का टैक्स पे किया होगा, अगर मैंने रिटर्न भरी होगी तो भी और नहीं भी भरी होगी तो भी। In both the scenario I have not paid any tax to the government. Then चार लाख पिचहत्तर हजार पर भी डेफिनेटली मैंने कोई टैक्स नहीं दिया होगा। द रीजन इज मैंने अगर आईटीआर भर भी दी होगी तो मैंने रिबेट क्लेम कर ली होगी सेक्शन एटी सेवन ए में, जिसकी वजह से मेरा कोई इनकम टैक्स सरकार को नहीं पहुंचा होगा। हाँ, सात पचास वाले साल में मैंने डेफिनेटली कुछ टैक्स सरकार को दिया होगा, तो सात लाख पचास हजार में से पांच लाख माइनस करिए इंटू ट्वेंटी परसेंट प्लस साढ़े बारह हजार, बासठ हजार पांच सौ प्लस चार परसेंट का एजुकेशन सेस करिए, जो कि बनता है सर पैंसठ हजार। तो आपने सरकार को दिया होगा पैंसठ हजार रुपए का टैक्स। अब आप यहां से जरा लॉजिकल इंटरप्रिटेशन निकालिए, देन आप रिलीफ खुद ब खुद कैलकुलेट कर पाएंगे। देखिए आपने ऑलरेडी सरकार को कितना टैक्स दिया, केवल पैंसठ हजार का, जबकि देना कितना बनता था। ईमानदारी से अगर रिलीफ उसी समय पर मिल जाता, मैं कहूंगा ईमानदारी से कहो या लॉजिकली सोचो, अगर रिलीफ उसी, अगर ये एरियर आपको उसी समय पर मिल जाता, अगर मिल जाता तो आप सरकार को कितना टैक्स देने वाले थे? तो सर मैं सरकार को इक्यानवे हज़ार प्लस बत्तीस हजार एक सौ छियानवे रुपए देने वाला था। इसका मतलब मैं सरकार को टोटल एक लाख तेईस हजार एक सौ छियानवे रुपए का टैक्स देने वाला था। ध्यान से देखिएगा मैं कितना टैक्स देने वाला था, एक लाख तेईस हजार एक सौ छियानवे रुपए का मैं टोटल टैक्स सरकार को देता।
लेकिन आपने दिया कितना? तो सर मैंने जो सरकार को टैक्स दिया है वो दिया है केवल पैंसठ हजार। तो आपने कितना कम दिया? आपने सर जो कम दिया है वो है अट्ठावन हजार एक सौ छियानवे रुपए। तो सर ये वो टैक्स है जो आप और पे करना चाहते हो या आप पे करना, आपको पे करना पड़ेगा बेसिकली। अब आओ यहां पर, अगर आप इस एरियर को आज रिसीव ना करते तो आपकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी है? एक लाख तेईस हजार दो सौ चालीस। जबकि आपने रिसीव कर लिया तो आपकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी है? एक लाख दो लाख तीस हजार आठ सौ अस्सी। तो आज आप एडिशनली कितना पे कर रहे हो? एक लाख सात हजार छह सौ चालीस। तो अब आपका रिलीफ मालूम है कितना बनेगा? एक लाख सात हजार छह सौ चालीस जो आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हो, एक लाख सात हजार छह सौ चालीस जो आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हो माइनस अट्ठावन हजार एक सौ छियानवे जो कि आपको वैसे भी पे करना पड़ता अगर ये एरियर्स आपको उसी समय मिल जाते। तो इसका मतलब लॉजिकली जो आप आज एडिशनल पेमेंट कर रहे हो वो केवल और केवल आप 49,444 रुपीस की कर रहे हो। इसका मतलब दोस्तों यहां पर समझने वाली बात यह है कि मैं आज एक्स्ट्रा जो पेमेंट कर रहा हूं वो एक लाख सात हजार छह सौ चालीस की कर रहा हूं, लेकिन इसके अंदर मैंने एक अमाउंट वो भी नहीं पे किया था सरकार को जो मुझे पे करना पड़ता अगर ये एरियर मुझे उसी समय पर मिल जाते, तो आज मैं उसकी पेमेंट कर दूंगा। तो इसका मतलब नेट टू नेट मैं सरकार से ये कहूंगा कि सरकार आप मुझसे एक लाख सात हजार छह सौ चालीस एक्स्ट्रा मांग रहे हो, जबकि मुझे भी आपके पैसे देने हैं अट्ठावन हजार एक सौ छियानवे। तो एक काम करते हैं, एक लाख सात हजार छह सौ चालीस माइनस अट्ठावन हजार एक सौ छियानवे, उनचास हजार चार सौ चवालीस जो मैं आपको दे चुका हूं by way of my TDS, वो आप मुझे वापस दे दो। इसको मेरा रिलीफ सेक्शन 89 ए का कहेंगे। और यही अमाउंट है जो मेरे को Form 10E के अंदर फिल करना है, देन उसको आईटीआर में क्लेम करना है। तो दोस्तों जब मेरा टीडीएस कटा हुआ होगा ना दो लाख तीस हजार आठ सौ अस्सी रुपए का, जो कि मेरे एम्प्लॉयर ने काट लिया होगा इंक्लूडिंग द एरियर, तो इस टीडीएस में से सरकार मुझे उनचास हजार चार सौ चवालीस रुपए वापस करेगी बाय वे ऑफ रिफंड। इतनी बात समझ आती है सभी को? अब दोस्तों ये Form 10E जो है आपको क्यों भरना पड़ता है? ताकि आप सरकार को एक्सप्लेन कर पाए कि आपका ये जो रिलीफ का अमाउंट है वो कैसे बना, उसकी प्रॉपर वर्किंग आपको दिखानी पड़ती है ईयर बाय ईयर कि कौन-कौन से साल से रिलेटेबल है।
आई होप ये कॉन्सेप्ट और इलस्ट्रेशन आपको क्लियर हो गया होगा। अब इसी चीज को दोस्तों हम अपने 10E में फिल करके देखते हैं ऑन अ प्रैक्टिकल पार्ट कि इनकम टैक्स पोर्टल पर अगर आपको 10E भरना होगा तो आप किस प्रकार से फिल कर पाएंगे। So the same data how to be fill in 10E वह हम देखेंगे इनकम टैक्स पोर्टल पर। तो आइए सीधा चलते हैं अब इनकम टैक्स पोर्टल पर, प्रैक्टिकली इसको कवर करते हैं। दोस्तों Form 10E फाइल करने के लिए आपको सबसे पहले अपने इनकम टैक्स पोर्टल पर आना है। वहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ई फाइल का। ई फाइल वाले ऑप्शन पर आपको जाना है सिंपली इनकम टैक्स फॉर्म्स पर। इनकम टैक्स फॉर्म्स में जाने के बाद आपको आना है फाइल इनकम टैक्स फॉर्म वाले ऑप्शन पर। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर आएंगे तो यहां पर आप सिंपली सर्च कर लीजिए 10E, और 10E सर्च करने के बाद आपको नीचे आना है यहां पर पर्सन विदाउट बिजनेस और profession income, tax exemption and relief form 10E। Simply आपको फाइल नाउ पर यहां पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा Assessment Year। तो यहां पर आपको Assessment Year सेलेक्ट करना है, जिस पर्टिकुलर Assessment Year में आप ये रिफंड क्लेम कर रहे हैं या Relief क्लेम कर रहे हैं। देन Assessment Year सेलेक्ट करने के बाद आप सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद लेट्स गेट स्टार्टेड। देन यहां पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। इसमें से आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है arrears of salary annexure 1। दोस्तों ये जो Relief है सेक्शन 89 का, ये एक्चुअली में केवल एरियर्स के केस में नहीं बनता है, ये और भी सिनेरियोज में बन सकता है। जब आपको कोई Salary एडवांस में रिसीव हो जाती है, जब आपको कोई ग्रेचुटी रिसीव होती है, कॉम्पनसेशन रिसीव होता है या पेंशन का कम्यूटेशन आप करवा लेते हैं, तो इन सभी सिनेरियो में ये सेक्शन Relief 89 का जो सेक्शन है वो एप्लीकेबल हो जाता है। बट क्योंकि आज के इस वीडियो में हम केवल और केवल एरियर्स की बात कर रहे हैं, जो कि जनरली गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में कॉमनली देखा गया है, एरियर के ही केस में Relief बनता है, तो उसको हम कवर कर रहे हैं। तो यहाँ पर arrear of salary वाला शेड्यूल आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आपके किसी केस में बाकी ऑप्शंस भी एप्लीकेबल होते हैं तो आप बाकी ऑप्शंस को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड सेम टाइम जैसे जैसे आप शेड्यूल सेलेक्ट करते जाएंगे आपके अनेक्शर्स यहाँ पर ऐड होते जाएंगे और आपको हर अनेक्शर में इंफॉर्मेशन देनी होगी सो दैट वहां पर आप अपना Relief क्लेम कर सकें। तो मैंने फिलहाल यहाँ पर arrear of salary सेलेक्ट किया, देन कंटिन्यू पर क्लिक किया। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन आ जाएंगी, like your PAN number, name, address and contact details. Then इसके बाद फिर यहाँ पर आपको शेड्यूल फिल करना है और उसके बाद है वेरिफिकेशन। तो पर्सनल इंफॉर्मेशन को हम सिंपली, अ, यहाँ पर जाते हैं, देन इसके बाद इसको सेव कर देते हैं, इसमें कुछ आपको करना नहीं है।
Then arrears of salary वाले शेड्यूल में आना है और ये शेड्यूल आपको भरना है बड़े बारीकी के साथ, आपको समझते हुए भरना है कहां पर क्या चीज भरी जाएगी, सो दैट आपका रिलीफ प्रॉपरली कैलकुलेट हो सके। तो दोस्तों यहां पर कुछ पॉइंट्स हैं जिन पॉइंट्स में आपको अपनी वैल्यूज फिल करनी है, then accordingly it will calculate your relief amount. सबसे पहले वो पूछता है टोटल इनकम आप हमें बताइए excluding the salary family pension received in arrear. इसका मतलब आप हमें सबसे पहले तो अपनी वो टोटल इनकम बताओ जो एरियर के बिना है। तो मेरे एग्जाम्पल के मुताबिक अगर आपको एग्जाम्पल याद हो, अगर याद नहीं है तो आप पेन पेपर पर कहीं उसको नोट कर सकते हैं। मेरे एग्जाम्पल के मुताबिक जो मेरी सैलरी की इनकम है या मेरी ओवरऑल इनकम है वो दस लाख बीस हजार रुपए है, जिसमें मैंने एरियर्स को जोड़ा नहीं है। तो ये देखिए मैंने दस लाख बीस हजार रुपए यहां पर मेंशन कर दिया। अब दस लाख बीस हजार रुपए के बाद वो कहता है सैलरी आपको कितनी मिली है जो कि एरियर्स में आई है, लेकिन you can not edit it, आप यहां पर कुछ एडिट कर नहीं पाएंगे क्योंकि नीचे आपको डिटेल भरनी है। डिटेल भरने के बाद यहां पर ऑटोमेटिकली अमाउंट कैलकुलेट होकर आएगा। फिर वो कहता है पॉइंट नंबर थ्री जो कि ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो रहा है आपकी total income including the arrears. तो आइए मैं पहले एरियर फिल कर देता हूं। एरियर जो मुझे भरने हैं दोस्तों वो यहां पर भरने हैं। टेबल ए आपको दिखेगी डिटेल ऑफ द सैलरी और family pension received in arrears, जो आपको एरियर रिसीव हुआ है और वो एरियर किसी एक साल से रिलेटेबल हो सकता है और वो किसी पर्टिकुलर मोर देन वन ईयर से रिलेटेबल हो सकता है। तो अब मुझे ईयर वाइज ईयर बताना होगा कि जो एरियर्स मुझे मिले हैं वो कैसे कैसे हैं। तो यहां पर सिंपली एड डिटेल पर जाना है। एड डिटेल पर जाने के बाद आपको वन बाय वन बताना है कि जो एरियर आपको मिला है वो कौन से साल से रिलेटेबल है। तो मान लीजिए दोस्तों मैं कहता हूं पहला, मेरा जो पहला एरियर है वो प्रीवियस ईयर बीस इक्कीस से रिलेटेबल है। एग्जाम्पल आप साथ में रख जी, रख लीजिएगा जो मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया है। तो यहां पर मैं प्रीवियस ईयर बीस इक्कीस सेलेक्ट करूंगा और यहां पर मैं बोलूंगा total income of the relevant previous year. Total income का मतलब डेफिनेटली विदाउट एरियर मैं बताने वाला हूं जो मेरी इनकम थी। तो दो लाख दस हजार मेरी इनकम थी उस पर्टिकुलर ईयर की। फिर वो पूछता है सैलरी और family pension received in arrear relating to relevant previous year as mention in column number one. तो मेरे को जो एरियर मिला था दोस्तों वो एक लाख तीन हजार रुपए मिला था। अगर ये एरियर मुझे उसी समय पर मिल जाता तो मेरी सैलरी तीन तेरह होती, अदरवाइज मेरी सैलरी दो दस रही थी। अब वो पूछता है टैक्स ऑन टोटल इनकम। इसका मतलब जो पॉइंट नंबर दो में आपने कैलकुलेशन करी है, आई मीन टू से आपका जो तीन लाख तेरह हजार रुपए का अमाउंट है उस पर अगर आप उस समय पर टैक्स पे करते तो आपका टैक्स कितना बनता? डेफिनेटली मेरा टैक्स जीरो बनता बिकॉज ऑफ द रिबेट।
इसका मतलब यहाँ पर tax on total income as per system calculation भी जीरो आ रहा है, सिस्टम ने ऑटोमेटिकली कैलकुलेट किया, there is no tax. Then वो पूछता है tax on total income as per the tax payer, as per the tax payer. तो इसका मतलब टैक्स पेयर ने जब अपनी इनकम टैक्स रिटर्न भरी तो उसने टोटल कितना हमें टैक्स पे किया, द आंसर इज जीरो, उसने हमें कोई टैक्स पे नहीं किया। इसका मतलब यहाँ पर मेरा कोई रिलीफ एक्चुअली में बनता भी नहीं है, क्योंकि मैंने सरकार को जीरो टैक्स दिया और बनता भी जीरो ही था, तो यहाँ पर अभी कोई रिलीफ नहीं बनेगा। रिलीफ जो बनेगा वो ऑटोमेटिकली आपका टोटल कैलकुलेट होकर आएगा। इतना काम करने के बाद आप इसे ऐड करिए तो एक पर्टिकुलर ईयर आपका ऐड हो गया। Now we have to add another year. Add detail पर जाना है, प्रीवियस ईयर अब है मेरे सामने 21-22 मेरे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग। देन मैं बताऊंगा मेरी टोटल इनकम कितनी है, तो मेरी टोटल इनकम है रेलेवेंट प्रीवियस ईयर की चार लाख पिचहत्तर हजार रुपए। देन इसके बाद फिर मेरे से पूछा जाता है how much is arrear that you have receive. So arrear मुझे मिला है एक लाख सत्रह हजार का, जिसकी वजह से मेरी इनकम हो जाती है पांच लाख बानवे हजार रुपए। टैक्स ऑन टोटल इनकम, जो पॉइंट नंबर दो में मैंने इनकम लिखी है पांच लाख बानवे हजार, इस पर मेरा टैक्स कितना बना, तो पांच बानवे पर जो मैंने टैक्स निकाला था दोस्तों वो मैंने निकाला था बत्तीस हजार एक सौ छियानवे रुपए का टैक्स ऑन टोटल इनकम बत्तीस हजार एक सौ छियानवे। फिर वो कहता है सिस्टम ने कितना कंप्यूट किया, बत्तीस हजार एक सौ छत्तीस किया। आई डोंट नो कि ये फ्रैक्शन में डिफरेंस क्यों आ रहा है, आई थिंक सिक्सटी रुपीज का डिफरेंस है, हो सकता है कैलकुलेशन में हो गया हो। अब वो कहता है tax on total income as per the tax payer as per column number four. Column number four में बत्तीस हजार एक सौ छत्तीस का टैक्स है, तो आपने सरकार को क्या टैक्स दिया उस समय पर, तो मैंने सरकार को वहां पर कोई टैक्स नहीं दिया। इसका मतलब एक minute, tax on total income as per tax payer as per column number four, तो कॉलम नंबर फोर के हिसाब से मेरा बत्तीस हजार एक सौ छियानवे रुपए का टैक्स बनता है, वो मैंने यहां पर मेंशन कर दिया। सिंपली इसको ऐड किया तो ये मेरा दूसरा साल भी ऐड हो जाता है। अब सेम वे मुझे तीसरा साल ऐड करना है। तीसरा साल है मेरा दोस्तों मेरे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस, तो प्रीवियस ईयर बाईस तेईस मैंने सेलेक्ट किया। टोटल इनकम मैंने मेंशन करी साढ़े सात लाख रुपए। देन एरियर्स पूछा जा रहे हैं तो एरियर है एक लाख पच्चीस हजार रुपए। एरियर एक पच्चीस के बाद टोटल इनकम आठ पिचहत्तर हो गई। आठ पिचहत्तर के ऊपर जो मेरा टैक्स बन के बनेगा, tax on total income as per column number two, तो कॉलम नंबर टू जो है दोस्तों मेरा ये साढ़े सात लाख रुपए वाला है, इस पर मुझे टैक्स भरना है। यहाँ पर मैंने एक मिस्टेक कर दी है, मैं उसको भी पहले ठीक कर लेता हूँ। पहले इस वाले को फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पर साढ़े सात लाख रुपए पर जो टैक्स बनता है, जो कि मैंने मेरे एग्जाम्पल में कैलकुलेट किया था, that was sixty five thousand. Sixty five thousand rupees का मेरा टोटल टैक्स बना।
और tax on total income, total income का मतलब इंक्लूडिंग एरियर मेरा टैक्स बना इक्यानवे हजार रुपए। अब दोस्तों यहां पर फिर मेरा बनता है tax on total income as per tax payer, again as per column number four जो कि है नाइन्टी वन थाउजेंड रुपीज का। ये मैंने मेंशन कर दिया, तो आप देख सकते हैं Relief बन गया है छब्बीस हजार का, आई मीन टू से डिफरेंस बन गया है छब्बीस हजार का। इसको सिंपली ऐड कर देते हैं। ऐड करके बस मैं करेक्शन कर लेता हूं जो मैंने इस वाले ईयर में मिस्टेक कर दी है। तो सिंपली इसको क्लिक करिए, एडिट पर जाइए। एडिट पर जाने के बाद एक्चुअली मैंने यहां पर बत्तीस हजार एक सौ छियानवे लिख दिया है, जबकि यहां पर बत्तीस हजार एक सौ छियानवे नहीं, चार लाख पिचहत्तर हजार रुपए के ऊपर आपने कितना टैक्स पे किया वो मुझे मेंशन करना था। तो मैंने जो टैक्स पे किया था वो जीरो था। नाउ टोटल टैक्स बनता है बत्तीस हजार एक सौ छियानवे, तो बत्तीस हजार एक सौ छियानवे का डिफरेंस क्रिएट हो गया है। अब जैसे ही आप इसको सिंपली सेव करेंगे, सेव करने के बाद आप देखिए आपकी जो टोटल टैक्स लाइबिलिटी है वो यहां पर कंप्यूट होके आ रही है। अब दोस्तों हमने जो टोटल टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट करी थी तेरह लाख पैंसठ हजार रुपए पर, वो एक्चुअली हमने कंप्यूट करी थी दो लाख तीस हजार आठ सौ अस्सी, लेकिन ये जो कैलकुलेट करके दे रहे हैं वो एक लाख सत्ताईस हजार नौ सौ बीस रुपए की लाइबिलिटी हमें बता रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? इसका कारण है ये जो अपना टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट कर रहे हैं वो न्यू रिजीम के स्लैब रेट के हिसाब से कर रहे हैं, और हमने जब कंप्यूटेशन करी थी तो वो ओल्ड रिजीम के हिसाब से करी थी। तो यहां पर आपको चेंज करना है इस वैल्यू को अगर आप ओल्ड रिजीम से कैलकुलेशन बना रहे हैं तो सिंपली यहां पर आप इस वैल्यू को डिलीट कर दीजिए एंड मैनुअली अपनी वैल्यू एंटर करिए जो आपने कैलकुलेट करी है, that is two lakh thirty thousand eight hundred eighty rupees. तो दो लाख तीस हजार आठ सौ अस्सी आपने टोटल टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट करी है। यहां पर आप जब अपना टोटल टैक्स लाइबिलिटी जो भी आपने कैलकुलेट किया है वो मेंशन करेंगे तो उसके नीचे पॉइंट नंबर फाइव में आपको अपनी वो टैक्स लाइबिलिटी मेंशन करनी है जो बिना एरियर्स को जोड़े हुए आई थी। तो मेरे एग्जाम्पल के मुताबिक जो मैंने दस लाख बीस हजार रुपए का अमाउंट लिया था एक्सक्लूडिंग द एरियर्स, उसके ऊपर मेरी जो टैक्स लाइबिलिटी निकली थी दोस्तों वो थी एक लाख तेईस हजार दो सौ चालीस। तो यहां पर आप देख सकते हैं पैंसठ हजार पांच सौ बीस रुपए ऑटोमेटिकली निकल कर आ रहा है। बट अगेन मैं बोल दूं ये एक्चुअली इन्होंने नए टैक्स रिजीम के हिसाब से कंप्यूट करके दिया है, बट क्योंकि आप ओल्ड टैक्स रिजीम ऑप्ट कर रहे हैं तो यहां पर ये अमाउंट भी चेंज हो जाएगा। तो आपको मैनुअली इसको मेंशन करना है एक लाख तेईस हजार दो सौ चालीस। This is the amount जो आपका बनता है अगर ये एरियर्स आपको इस साल ना रिसीव होते, उन्हीं सालों में रिसीव हो जाते जिन सालों से रिलेटेबल हैं, तो डेफिनेटली Assessment Year 24-25 में आपकी टोटल इनकम दस लाख बीस हजार होती और दस लाख बीस हजार रुपए पर आपका इतना टैक्स बन रहा होता।
दोस्तों ये समस्या ना पिछले साल तक नहीं आती थी क्योंकि पिछले साल नया टैक्स रिजीम बाय डिफॉल्ट नहीं था। इस साल ये बाय डिफॉल्ट हो गया तो ऑटोमेटिकली जो वर्किंग यहाँ पर बनकर आ रही है वो नए रिजीम के हिसाब से आ रही है। अगर आप नया रिजीम ऑप्ट कर रहे हैं तो अकॉर्डिंगली आपको चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बट अदरवाइज आप इसे चेंज करेंगे, आपको करना पड़ेगा क्योंकि ये ऑटोमेटिकली नए रिजीम के हिसाब से ही कैलकुलेट होकर आएगा। अब दोस्तों जैसे ही आप ये अमाउंट मेंशन करेंगे, नाउ आप सबसे नीचे जाकर देख सकते हैं 49,444 एग्जैक्टली द सेम अमाउंट हमारा आ गया है जो हमने अपने इलस्ट्रेशन में कैलकुलेट किया था as an relief under section 89। I hope ये प्रोसेस आपको क्लियर हो गया होगा। सो, जिस तरीके से हमने यहाँ पर तीन साल का डेटा डाला है, अगर आपके पास तीन से भी ज्यादा साल का डेटा है या कम का है तो आप उसी सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए अपनी डिटेल्स मेंशन कर सकते हैं। बट मैं आपको हमेशा एडवाइस करूंगा before entering any data in this particular form आप पहले मैनुअल वर्किंग जरूर बना लेना कि आप कितना Relief क्लेम करने के लिए एलिजिबल हैं, सो that जब आप Form 10E फाइल करें और वहां पर आपका अमाउंट अगर मिसमैच आए तो आप उसे क्रॉस चेक कर पाएं कि मेरी कैलकुलेशन और सिस्टम की कैलकुलेशन में डिफरेंस क्यों है। हो सकता है आपकी कैलकुलेशन गलत हो या आप जो डेटा पंच कर रहे हैं वो गलत कर रहे हो। देखिए सिस्टम की कैलकुलेशन तो डेफिनेटली गलत नहीं होगी, but data punching might be wrong. तो आप डेटा पंचिंग को एक्यूरेट करें, देन कैलकुलेशन का जो प्रोसेस है उसे मैनुअली पहले करके देखें कि मेरा कितना Relief बनता है, ताकि इन फ्यूचर आपको प्रॉब्लम ना हो या आपकी टैक्स लाइबिलिटी पे कोई इंपैक्ट ना आए, और अगर आप रिफंड क्लेम कर रहे हैं तो आपके रिफंड्स में कोई रिडक्शन ना हो पाए। इतना काम करने के बाद दोस्तों सिंपली आप इसे सेव करिए। सेव करने के बाद सिंपली वेरिफिकेशन पर जाइए, then click on this check box, then enter the place, let's say I am putting Delhi, then इसको सेव करिए। सेव करने के बाद प्रीव्यू करना है। प्रीव्यू करने के बाद आप सिंपली इसको proceed to verify and say yes, हम इसे वेरीफाई करना चाहते हैं। वेरीफाई करने के अगेन आपको ऑप्शंस मिलेंगे, आधार ओटीपी के थ्रू, डीएससी के थ्रू, नेट बैंकिंग या डीमैट बैंक अकाउंट, जिसके भी थ्रू आप वेरीफाई करना चाहें। Make sure before filing of the income tax return it has to be verify, ये वेरीफाई हो जाना चाहिए। अभी फिलहाल मैं इसे वेरीफाई नहीं कर रहा हूं क्योंकि यहां पर जो मैंने डेटा लिया है वो एप्लीकेबल डेटा इस पर्टिकुलर पर्सन के लिए नहीं है, तो इसको वेरीफाई करने का कोई मतलब नहीं बनता। फिलहाल मैंने इसको बिना वेरीफाई करे छोड़ दिया है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं आईटीआर 1 में आप इसे कहां डालेंगे। दोस्तों आईटीआर 1 में समटाइम क्या होता है, ये ऑटोमेटिकली पिक हो जाता है, मतलब जो भी आपका Relief बना है वो आईटीआर 1 में अपने आप आ जाएगा, या जो भी आप आईटीआर फिल कर रहे हैं it may be 1 2 3 4 अपने आप कैलकुलेट होकर आ जाएगा। बट अदरवाइज आप इसको कैसे डाल सकते हैं वो तरीका आप यहां से देख लीजिए।
आपको सिंपली जाना है income tax return, ITR form, file income tax form, then assessment year select करना है, online, continue, then start new filing, then individual, continue. जो भी आप आईटीआर भरना चाहते हैं, let's say I am filing one, then proceed with ITR one, let's get started. Taxable income is more than, okay, continue. Then personal information में जो आ रहा है वो आपके काम का नहीं है, आप सिंपली ग्रॉस टोटल इनकम पर आएंगे, लेकिन अभी मुझे पर्सनल इंफॉर्मेशन पर क्लिक करना पड़ेगा ताकि मैं वहां पर आ सकूं। तो यहां पर मैं नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट सेलेक्ट कर लेता हूं, अदर, देन इसके बाद इसको कंफर्म कर देता हूं। ये मेरी पर्सनल इंफॉर्मेशन कंफर्म हो गई। देन मुझे आना है अब ग्रॉस टोटल इनकम पर। ग्रॉस टोटल इनकम में सबसे पहले एक शेड्यूल मेरे को मिलेगा, स्किप द क्वेश्चन कर दीजिएगा इसको। स्किप द क्वेश्चन करने के बाद salary का एक शेड्यूल है, इसमें सिंपली एडिट पर क्लिक करना है। यहां पर आपको अपनी salary डालनी है टोटल। टोटल का मतलब इंक्लूडिंग एरियर्स, तो इंक्लूडिंग एरियर्स जो मेरी salary है वो तेरह लाख पैंसठ हजार बनी थी मेरे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग, वो मैंने ले ली। दोस्तों इस salary की इंफॉर्मेशन यहाँ पर आप एंटर करेंगे, इसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर सेव कर देना है। यहाँ पर आपको Relief नहीं दिखाई देगा। Salary की इंफॉर्मेशन सेव करने के बाद आप बाकी इंफॉर्मेशन भी डाल दीजिए, जो भी आपकी इनकम्स हैं, लाइक हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है, अदर सोर्सेज की इनकम है। Once you put the every each and every income detail here, आपका ये वाला शेड्यूल कंप्लीट हो जाएगा, जिसको कि हम ग्रॉस टोटल इनकम का शेड्यूल कहते हैं। देन आपको डिडक्शंस मेंशन करने हैं अगर आपके केस में एप्लीकेबल होते हैं। देन आपको टैक्स पेड वाले कॉलम में सिंपली कंफर्म करना है। यहाँ पर आपके टीडीएस आपको दिखाई देंगे, जैसे इस केस में आप देख सकते हैं अठारह हजार तीन सौ तिरसठ रुपए का टीडीएस दिख रहा है। देन इसके नीचे फिर आपको टोटल टैक्स लाइबिलिटी पर आना है। टोटल टैक्स लाइबिलिटी में आने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो ये आपका टोटल टैक्स आपको बताएगा जो भी आपका बनता है, सॉरी आपकी टोटल इनकम आपको बताएगा जो भी आपकी टोटल इनकम बनी है। देन उसके ऊपर आपको टैक्स बता देगा एक लाख सैंतालीस हजार आठ सौ नब्बे रुपए का बना। उसके थोड़ा सा जब आप नीचे आएंगे तो यहां पर दोस्तों आपको दिखेगा Relief अंडर सेक्शन 89। आप इस पर्टिकुलर शेड्यूल को देख सकते हैं, यहां पर आपको Relief दिख जाएगा जो भी आपका बनता है। तो एज आई सेड, अगर आपने Form 10E भर रखा होगा तो आपको यहां पर अमाउंट को मैनुअली फिल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका अमाउंट ऑटोमेटिकली कैप्चर हो जाएगा, जो कि मेरे केस में इलस्ट्रेशन के हिसाब से उनचास हजार चार सौ चवालीस रुपए बनता है। लेकिन अगर मैंने Form 10E फिल नहीं किया होगा या मैंने उसको वेरीफाई भी नहीं किया होगा तो यहां पर यह अमाउंट जीरो दिखाई देगा और फिर आपको मैनुअली भरना पड़ेगा, which is not a good practice. तो आप कभी भी यहां पर मैनुअली मत भरिएगा अनलेस एंड अनटिल कि आपने Form 10E भर रखा हो। अगर भर रखा है और अमाउंट नहीं आ रहा है तो आप मैनुअली भर देना, अदरवाइज मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप वेट करिए ऑटोमेटिक पॉपुलेट होने का। तो यहां पर उनचास हजार चार सौ।
जैसे ही आप डालेंगे then you will be see कि आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी एक तिरपन की बन रही थी वो कम हो जाएगी और आपकी लाइबिलिटी एक लाख चार हजार बन गई है। बट अगेन ये आपको एक वार्निंग दे रहा है कि अगर आप ये रिलीफ क्लेम कर रहे हैं तो आपको Form 10E भरना जरूरी होगा। तो मेक श्योर कि आप 10E पहले भरें, उसके बिना आप ये रिलीफ क्लेम नहीं करें। तो ये पूरा प्रोसेस रहता है आपके 10E फाइल करने का और आईटीआर में उसको क्लेम करने का। आई होप आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट, ये पूरा टॉपिक क्लियर हो गया होगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही रखता हूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरे द्वारा लाई गई लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। मैं अक्सर इसी तरह के नॉलेजेबल इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you, bye bye.